नाथों के नाथ बाबा विश्वनाथ किधाम में भक्तों के लिए नए विवस्थाओं का एलान किया गया है। ये बदलाव खास तोर पर सुगम दर्शन और प्रसाद की विवस्था से जुड़ा हुआ है। यानि अब भक्तों को ज्यादा सुविधाएं और सरलता से बाबा के दर्शन हो सकते हैं। काशी विश्वनाथ मंदर पारा जोतरलिंगों में से एक हैं, निर्माण के समय मंदर के शिखर पर लगभग 800 किलो सोना चड़ाया गया था। ये हिंदू आस्था का एक बड़ा केंद्र है। तो ऐसे में अगर आब वारनसी में बाबा विश्वनाथ मंदर के दर्शन का प्लान बना रही हैं, तो पहले ये बाते जरूर जान लीजिए। तो बात कुछ ऐसी है कि पहले सुगम दर्शन के लिए भगतों को 300 रुपे का टिकेट लेना पड़ता था। जिसमें से 500 रुपे का दर्शन शुल्क और 50 रुपे का महाप्रसाद शामल था। लेकिन अब इस विवस्था में बदलाव किया गया है, अब भगतों को केवल 2500 रुपे का टिकेट लेना होगा, यानि महाप्रसाद के लिए राश्वी का भुकतान करना जरूरी नहीं होगा इसी कड़ी में काशी विश्वनाथ मंदर के मुख्य कारेपालक अधिकारी विश्व भूशन मिश्वरा ने बताया कि इस बदलाव का उद्देश्य भकतों को बहतर सुविधा देना है। इस दो सो ग्राम के तंदुल प्रसाद की कीमत 120 रुपे होगी जिसे बनास देरी तैयार कर रही है। इस नए तंदुल प्रसाद को एक खास फॉर्मूले से बनाया जा रहा है जिसकी जिम्यदारी बनास देरी को सौपी गई है। ये प्रसाद बेलपत्र, चावल के आटे, ड्राइफरूट्स और देसी घी से तयार किया जाता है। इसे बनाते समय शुद्धता का खास ध्यान रखा जाता है। ये भी बता देते हैं कि हालही में अंद्रप्रदेश के तिरुपती मंदिर के प्रसाद में मास पाया गया था। जिसके बाद खूब बवाल मचा था। अब इससे बचने के लिए काशी के मंदिर में प्रसाद बनाने के लिए केवल सनातन धर्म से जुड़े लोगों को नियुक्त किया गया है जो स्नान के बाद इस कारे को करते हैं यानि भक्ति के साथ-साथ शुद्धता पर भी भ्यान दिया जाएगा इन दोनों बदलावों के बाद से भक्तों के अनुभक को और ज्यादा बहतर किया जा सकेगा सुगम दर्शन की कम लागत और तंदुल प्रसाद की नई व्यवस्था ये दोनों ही चीजें भक्तों को और ज्यादा सुभिदा देगी ये बदलाव बाबा विश्वनात के प्रत प्रवाली टीन